किखर तो टान ने लिया हम ठी ये कमिझ खोलके रखे थे कॉन चुराली है राजद में कॉन जाता है बाई बीमुह भारती गई हैं चलो चालीस का चालीसो सीटले वहुक आम नितिस्कमार को बोले हुए थे मर्नों प्रांथ तर्फान की सांथ हमने सरकार बचाइए और वूपर से आदिस मिला है क्या कुछ आदिस मिलेगा लाठी दंग चला दें तब ठाव ठीक है जो है जदियू के खाते में गई है और उस पे वो चुनाव लड़ेगी और इसलिए जो है आज अपने कैंडिडेट्स का जो है नामों का ऐलान उसने कर दिया है उस नाम में भागलपुर लोकसभा सीट है जहां पे गोपाल मंडल चाह रहे थे कि चुनाव लड़े लेकिन हवा हवाई सावित हो रहा है आपको बता दें कि गोपाल मंडल कई बार सावजनिक रूप से दावा कर चुके थे कि भागलपुर सीट से वही चुनाव लड़ेंगे लेकिन अब उनकी उमीदों पर पानी फिर गया है ऐसे में गोपाल मंडल के अगले कदम को लेकर चर्चा मौजूद है यानि जेव से उनका टिकट जो है गायब हो गया है गोपाल मंडल अक्सर दावा करते रहें कि टिकट तो उनकी जेव में रहता है और हम टिकट बाटने वाले लोग हैं पता दें कि गोपाल मंडल ने कहा था कि भागलपुर से मैं लोग सभा चुनाव गोपाल मंडल को करारा जटका दिया है अब सवाल है कि क्या करेंगे गोपाल मंडल गोपाल मंडल भागलपुर जिले के ही गोपालपुर से जेडियू विधायक हैं और इस बार भागलपुर से लोग सभा का चुनाव लड़ना चाहते थे सूत्रों की माने तो ठिकट को ले प्रेस कॉंफरेंस के बाद के अलान के बाद तो गुपाल मंडल जिस तरीके से जवाब दे रहे थे उस पे आपको हसी भी आएगी और गुपाल मंडल पर तरस भी आएगा और उन्होंने कहा है कि टिकट जो है हमारे पॉकेट में ही था बस कमीज हमने कहीं टांगी उस पॉके मंडल का जो बाइट है उसको सुनाने से पहले क्या कुछ कह रहे थे उससे पहले भी एक बार ये बता देना चाहता हूं कि लालु यादब कोई खेल कर रहे है क्या ये सवाल जो है बिहार की रादनिती में घूम रहा है क्योंकि जेडियू से रुपाउली की विधायक बीमा मंडल की केस में भी लालु यादब कोई बड़ा खेल कर जाएं तो हैरानी नहीं होगी तो सबसे पहले गोपाल मंडल क्या कुछ कह रहे हैं मीडिया से मुखातिव होते हुए वो सब कुछ आप इस वीडियो में देखिए अरे टीकट नहीं मिला अभी पाटी में बैठक चल रही है अगर हमको नहीं मिला तो जिनको मिलेगा उनका परचार करें और क्या करें लेकिन ये क्यूं हुआ आप तो कह रहे हैं ते कि बातचीत हो गई नितिश्कमार ने कह दिया है अब हम अच्छे नहीं लगे हो सकता है क कौन टांल लिए अरे टांड ने लिया हम थी यह कमीज खोल के रखे थे कौन चुरा लिया और कौन है कौन है ने का सकते हैं अजय मंडल जी है ने ने हम ने जानते अजय है तक फैनल हो या ना है तब तो ठीक है लड़ेगा उनका चुना भी है उनको जिताइगे सब्सक्राइब को बोले हुए थे मर्नो प्रांग तक आपके साथ हमने सरकार बचाई है आप सरकार बचा है लेकिन आपको तो कुछ नहीं मिला गोपाल मंदल जी अरे भाई अभी मंत्राला है सब कुछ है सब कुछ लेंगे लेकिन आप तो कर दो कि नितिस्कुमार भात्या में जाएंगा तो मट्टी पलीथ हो जाएगा उनका यह सब मत पूछी है अब मतलब लोग सभा का टिकट नहीं मिला तो मंत्राले लीजेगा यह बात हुई है देगा देगा नितिस्कुमार देंगे वह एक दम देंगे क्यों हम तो नहीं देगे भाई हम बढ़ के जागे हैं हम समताब पटे को गठना उसी टाइम से नितिस्कुमार के साथ हम भाग ही ने सकते कहीं आज आपके सुर्फ बदले-बदले क्यों लग रहे हैं कहां बदले-बदले लगे हैं मैं उपर से आदिस मिला है क्या कूछ अरे क्य हम लोग को भी उमीद थी कि गोपाल मंडल अगर इस तरह का दावा करें अरे भाया मिलना चाहिए हमको उनको लगता होगा अधर नितिस्कुमार को मुखमंती को अगर गोपाल मंडल की दे देंगे तो यह सीट यहां का घट जाएगा विदायक का सीट हम बोलने में आदम है और रख लिए जहां पर तो क्या लग रहा है सर जिसके मुह में बोली नहीं था उनको टिकट दे दिए तो सर भागल पूर सीट निकलेगा अजय मंडल जी के नाम पर अब देखिए दिया है तो कुछ सोच के हम तुलका प्रचार करेंगा मैं यह ने कहता हूं निकलेगा कि ह जीतेगा अब उसके उपर कितना मेहनत कर सकते हैं आपके सुर्फ बदले बदले क्यों यह बताए ना आपके से तुचुरा लिया गया ना आप तो बोले लेकि आपके पास अजय फिर अब कर दो आपके पास अजय जय बनेंगे मंत्री बनेंगे उसको चालिसो शित लेगा इंडियो को कि तो आपने सुना कि गोपाल मंडल बेचारे किस तरीके से बता रहें कि उनके कमीज के पॉकेट से टिकट कैसे चोड़ी हो गया है और पार्टी जब कहें कि मंडल को जब टिकट दिया गया है तो उनके लिए प्रचार प्रसार भी करेंगे तो अब उनके पास कोई चारा भी नहीं बचता है फिलाल जानकारी के मताविक जिन सीटों को लेकर महागडवंधन में पेंच फसा हुआ है महागडवंधन की भी थोड़ी बात कर लेते हैं उसमें भागल पुर भी सामिल है जहां से कॉंग्रेस नेता अजीज सर्मा की अविनेत्री बेटी नेहा सर्मा के कॉंग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ने की चर्चा हो रही है लेकिन गोपाल मंडल अगर पाला बदलते हैं और लालू भीमा भारती के तरह टिकट ओफर कर देते हैं तो ये कॉंग्रेस के लिए बड़ा जटका हो सकता है पुर्णिया में पपु और कॉंग्रेस को लालू ने पहले ही जटका दे दिया है आपको बता दें कि लालू प्रसाद पुर्णिया सीट पर ये खेल कर चुके हैं पुर्णिया सीट पर चुनाव लड़ने के मनसूवे के साथ पपु यादब ने बड़ी ताम जहाम के साथ नई दिल्ली में अपनी पार्टी का विले कॉंग्रेस में किया था लालू प्रसाद ने जेडियू की बीमा भारती को पुर्णिया से चुनाव लड़ाने का संकेत दे कर पपु यादब के साथ साथ कॉंग्रेस को भी जटका दे दिया है अब गोपाल मंडल अगर RJD में सामिल होते हैं तो कॉंग्रेस को एक बार और जटका लग सकता है क्योंकि नेहा सर्मा जो है अजीस सर्मा की बेटी है उनका टिकट भी कट सकता है क्योंकि कॉंग्रेस चार रही है कि वो भागलपूर से चुनाव लड़े भागलपूर के अजीस सर्मा है नेहा सर्मा का वहाँ घड है इसलिए ऐसा चार है अब देखना होगा कि गोपाल मंडल क्या रुख अक्तियार करते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही कैसा लगा है ये जनकारी ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जा करके बताईए और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजिए और अगर ये वीडियो आप फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना न भूले धन्यवाद